Hello and welcome to the studio. Supports पर सपोर्ट्स के आइडेंटिफिकेशन या फिर कब प्राइस हमारा एक सपोर्ट को रेजिस्टेंस में कन्वर्ट करके वहां से रिजेक्ट होने लगता है, इस तरह के रेजिस्टेंस पॉइंट्स के थ्रू किस तरह से हम trade करेंगे, कौन से कंफर्मेशंस होते हैं जिससे कि हम ये पता लगा सकते हैं कि रेजिस्टेंस पर रेजिस्टेंस के कंफर्मेशंस हो रहे हैं या फिर सपोर्ट्स पर सपोर्ट के कंफर्मेशंस हो रहे हैं। इस एक पॉइंट के ऊपर हम लोग डिस्कशन करेंगे। आज का ये जो टॉपिक है इसको एक लाइव trade के थ्रू हम आपको एग्जांपल देने की कोशिश करेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको जरूर से जरूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा एंड अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करने की कोशिश कीजिएगा ताकि और लोगों तक ये आसानी से पहुंचे। So thank you and welcome to the studio. जैसे कि एक ये लाइन हमने ड्रॉ की है, एक्चुअली ये मेरी एक रेंज है, आप लोग यहाँ से बहुत आसानी से देख पा रहे होंगे। ये कोई एक सपोर्ट पॉइंट है, यहाँ से प्राइस मेरा ऊपर की दिशा में चला गया था, यहाँ से अप साइड की तरफ, और उसके बाद में प्राइस फिर मेरा नीचे नहीं गिरा था, वापस यहाँ पर आया और यहाँ से फिर ये ऊपर की दिशा में चला गया। अभी देखिए प्राइस के अंदर मूवमेंट काफ़ी स्पीड से हो रहे हैं। हम लोग अपनी ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। वॉल्यूम्स के साथ ब्रेकआउट भी इसके अंदर हुए हैं और काफ़ी पुरानी रेंज को भी इसने तोड़ा है आज के दिन। इस वक्त का जो देखिए प्राइस चल रहा है हमारा 1632 चल रहा है, प्रॉफिट जो है इस वक्त का 10,000 के अबव ही प्रॉफिट हमारा रन हो रहा है। ओके, सो यहाँ पर देखिए ये जो लाइन है अपनी 1654.50, इससे एक रेंज के ऊपर डिस्कशन करेंगे एंड जो हमारा एंट्री पॉइंट है 1657.10, इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। सो अगर आप इत्मीनान से वीडियो देख पा रहे हो इस वक्त तो देखिएगा, अदरवाइज इस वीडियो को अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके छोड़ दीजिए, इसको बाद में देखिएगा। मूवमेंट्स काफ़ी अच्छे और काफ़ी बड़े मूवमेंट इसके अंदर शो कर रही है मार्केट। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है देखिए 11,400 रुपीज़ का प्रॉफिट हमारा चल रहा है, 11,200, काफ़ी डिसेंट सा प्रॉफिट है इंट्राडे के अकॉर्डिंग। अब चलिए हम लोग अपने मेन टॉपिक पर डिस्कशन करते हैं, मेन पॉइंट पर फोकस करते हैं। हम लोग आते हैं सीधे हायर टाइम फ्रेम पर, डेली टाइम फ्रेम। अब देखिए डेली टाइम फ्रेम पर ऐसा क्या है, जैसा भी हमने आपको बताया कि ये अपना एक सपोर्ट पॉइंट है, ये जो आप रेंज देख रहे हैं ना, ये एक सपोर्ट पॉइंट है। प्राइस यहाँ से नीचे की दिशा में इससे पहले भी इसने निकलने की कोशिश की थी, नीचे तक आया था और फिर से एक गैप डाउन के बाद में फिर से एक गैप अप ओपनिंग और प्राइस मेरा ऊपर चला गया था, यहाँ से ही ऊपर, और अगेन प्राइस मेरा नीचे आया, ये फिर ऊपर चला गया। और आज प्राइस ने एक गैप डाउन ओपनिंग कर दी। गैप डाउन ओपनिंग के बाद में अप साइड की तरफ जाकर के तुरंत प्राइस मेरा रिजेक्ट हो गया और वापस से अपनी रेंज के बाहर की तरफ trade कर रहा है। ये एक बहुत सिंपल सा trade है, इसके अंदर कोई रॉकेट साइंस नहीं लगी है। हमने सिंपली क्या किया है कि एक ऐसा स्विंग डिफाइंड किया या फिर एक ऐसा स्विंग ड्रॉ किया है जहां से प्राइस मेरा काफ़ी बार रिजेक्ट हुआ है। आप देख रहे होंगे यहाँ पर, जैसे कि हम इसको ड्रॉ करें, जो सपोर्ट आइडेंटिफिकेशन की हम बात आपसे क्लियर करना चाहते हैं कि एक ये हाई लगा, एक ये मेरा लो लगा, एक ये हाई है, अगेन ये एक लो है, एक हाई, और वापस से प्राइस ने देखिए अपने लोज ब्रेक कर दिए। ये वाले जो लो पॉइंट्स थे इनको ब्रेक कर दिया गया और ब्रेक करने के बाद में वापस देखिए प्राइस मेरा अप साइड की तरफ चला गया और जब ये प्राइस मेरा ऊपर की दिशा में गया है तब से ये नीचे की दिशा में नहीं आया है। और पिछले वन मंथ से ज़्यादा का ये पीरियड है जबकि प्राइस मेरा एक रेंज के ऊपर ही ट्रेवल कर रहा है, मतलब उस रेंज के नीचे नहीं आया।
ओके, अब रेंज के नीचे नहीं आया और ये आज के दिन इसके अंदर एक गैप डाउन ओपनिंग कर देता है, मतलब प्रीवियस सपोर्ट्स को नीचे की दिशा में ब्रेक कर देता है। अब अगर ये स्ट्रांग था तो क्या होना चाहिए था कि प्राइस देखिए मेरा ऊपर की दिशा में जाने की कोशिश इसने की, प्राइस मेरा नीचे ओपन हुआ और ये ऊपर चला गया, है ना, ऊपर चला गया। और ऊपर अगर ये गया है और वाकई में अगर ये स्ट्रांग था तो क्या करना चाहिए था, अपने स्विंग्स को ब्रेक कर देता और ये ऊपर निकल जाता। बट स्विंग्स के ब्रेकआउट इसके अंदर नहीं हुए। यहाँ क्या हो गया, प्राइस ने अपने हाइस को प्रोटेक्ट करना शुरू कर दिया, इसको प्रोटेक्ट किया, इसके बाद में अपने इन वाले स्विंग्स को प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट किया और वापस से जो प्रीवियस रेंज है उस रेंज के अंदर देखिए प्राइस आ गया। रेंज के अंदर आ जाने के बाद में यहाँ पर जो दूसरी सबसे बड़ी कंफर्मेशन हमारे पास है ये है volume के साथ अपनी रेंज का ब्रेकआउट। हमने पहले भी आपको बता रखा है कि अगर प्राइस किसी इंपॉर्टेंट रेंज को, इंपॉर्टेंट पॉइंट को ब्रेक कर रहा है और उसके अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट नहीं आ रहे हैं, बहुत हद तक चांस रहता है कि प्राइस के वो ब्रेकआउट फेल हो सकते हैं। और अगर उसी रेंज पर वॉल्यूम्स आ जाती हैं और प्राइस के मूवमेंट भी आपके सपोर्ट में होते हैं तो वो ब्रेकआउट बहुत हद तक सक्सेसफुल माने जाते हैं। इस चीज़ को आप प्रैक्टिस कीजिएगा, बैक टेस्ट भी कर सकते हैं आप इसी पॉइंट को। बेसिकली क्या होता है कि जो क्लास वगैरह हम डिस्कस करते हैं उसमें बैक टेस्ट नहीं करते, जो कुछ भी होता है सारा का सारा लाइव मार्केट में आपको टेस्ट करना होता है। लेकिन ये एक ऐसा पॉइंट है जिसको कि आप बैक टेस्ट कर सकते हो। कोई एक इंपॉर्टेंट रेंज मार्क करिए, अगर प्राइस volume के साथ उस रेंज का ब्रेकआउट कर देता है तो प्लस पॉइंट रहेगा, प्राइस उस ब्रेकआउट को सक्सेस बना देता है, वो आगे की तरफ सक्सेसफुल होता हुआ दिखेगा आपको। अब यहाँ पर भी देखिए प्राइस मेरा नीचे की दिशा में गिरा, वॉल्यूम्स आ गए। यहाँ पर भी प्राइस मेरा नीचे की दिशा में गिरा, वॉल्यूम्स आए, यानी कि कुछ हद तक इसका ट्रेंड आइडेंटिफाई हो रहा है हमको कि नीचे की दिशा में अगर प्राइस गिरता है तो अच्छे मूव हमें देखने को मिल सकते हैं। इनको कर देते हैं डिलीट। हायर टाइम फ्रेम पर हमने क्या देखा कि इसके अंदर के कुछ सपोर्ट पॉइंट्स थे जिनको कि प्राइस ने आज volume के साथ नीचे की दिशा में ब्रेक किया। ब्रेक कर देने के बाद में अप साइड की तरफ प्राइस मेरा सस्टेन नहीं हो पाया और वो नीचे की दिशा में गिर गया। अब देखिए यहाँ पर कुछ एक सपोर्ट पॉइंट हमने ड्रॉ किए एक हज़ार छः सौ चार रुपये बीस पैसे के। वो कौन से पॉइंट है? ये वाले स्विंग। अब हमें देखना यह है कि क्या प्राइस मेरा इस वाले स्विंग तक आता है या फिर एक पॉइंट मेरा बन रहा है ये वाला, जहां पर कि प्राइस ने गैप डाउन ओपनिंग दे देने के बाद में, यहां पर देखिए प्राइस ने एक गैप डाउन ओपनिंग दी थी ना ट्वेंटी दिसंबर को, ये एक ऐसी रेंज थी जहां से प्राइस मेरा ऊपर की दिशा में चला गया था, ऊपर के डायरेक्शन में ये मूव हो गया था और वापस फिर ये नीचे नहीं आया। यहाँ पर जो सबसे बड़ा सपोर्ट का काम कर सकता है वो है मेरी ट्वेंटीन्थ ऑफ दिसंबर की कैंडल। ये बहुत बड़े सपोर्ट का काम करेगी। अगर प्राइस को ऊपर की तरफ टर्न होना है ना तो ये यहीं से ऊपर चली जाएगी। और ये जो रेंज अभी हमने ड्रॉ की है 1629, ये डिसाइड कर देगी आज मार्केट के अंदर कि आज इसको ऊपर जाना है या नीचे जाना है। तो अभी तक हम लोग सिर्फ एक पॉइंट पर पहुंचे हैं और वो ये है कि हायर टाइम फ्रेम पर हमने एक रेजिस्टेंस को डिफाइन किया है। और सिर्फ इसी में नहीं, आप किसी भी स्टॉक के अंदर ये जो एनालिसिस हमने आपको बताई है कि कोई एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मार्क कीजिए, वहाँ पर देखिए कि प्राइस के मूव्स क्या हो रहे हैं, उसके अंदर की इंपॉर्टेंस क्या है। प्राइस ने देखिए क्या किया, हमारी रेंज को ब्रेकआउट कर दिया वॉल्यूम्स के साथ। कंफर्म होता है ये कि ये जो Support है, Support को रेजिस्टेंस में कन्वर्ट किया गया और वो Support को ब्रेक किया गया है विद volume. और अब जो यहाँ पर नेक्स्ट Support पॉइंट मेरा निकल के आ रहा है 1629 और उसके बाद में 1604। बहुत हद तक चांस है कि 1629 को अगर प्राइस मेरा ब्रेक कर देता है नीचे की तरफ, अडानी एंटरप्राइजेस आज गिर सकता है, तगड़ा गिर सकता है। ओके, तगड़ा इन द सेंस कि इंट्राडे के अंदर हमें एक अच्छा प्रॉफिट ही दिखा सकता है। और उसके बाद में इसके नेक्स्ट जो टारगेट्स होंगे 1604 का मेरा इसका नेक्स्ट टारगेट होगा। तो देखते हैं 1604 तक प्राइस आता है या इसके ऊपर से ये ट्रेवल या फिर टर्न करने की कोशिश करता है, इसको तो हम बाद में देखेंगे। तो अभी जो सबसे बड़ा हर्डल हमारे लिए है वो 1629 का है। इसको पहले हम कोशिश करेंगे कि प्राइस ब्रेक करे, तब हम आगे क्या डायरेक्शन या फिर आगे का हमें क्या करना है इसको हम तय करेंगे। अभी प्राइस के मूवमेंट अप साइड की तरफ हो रहे हैं और जो रेंज हम लोगों ने डिफाइन की है 1629, यहीं से प्राइस मेरे ऊपर की तरफ जा रहे हैं। तो देखते हैं क्या होगा। ये एक रिट्रेसमेंट भी हो सकता है और कुछ एक पॉइंट्स पर जाकर के, लाइक ये वाला जो स्विंग बना है यहाँ से जाकर के प्राइस वापस मेरा अगर नीचे गिरना है तो यहीं से नीचे भी गिर सकता है। देखते हैं क्या होता है, कुछ बड़ा मूवमेंट होता है तो इन्फॉर्म करते हैं। सो, अच्छा, दूसरी चीज़ इसके अंदर स्टॉप लॉस देख लेते हैं। स्टॉप लॉस जो मेरे लगे हुए हैं 1663.10 का स्टॉप लॉस इसके अंदर डिफाइन किया हमने, सी 1663 एंड 440 क्वांटिटीज़ हैं, सोलह सौ सत्तावन रुपये ज़ीरो पाँच पर सारी जो ऑर्डर हमारे वो एग्जीक्यूट हुए थे। तो सोलह सौ तिरसठ पॉइंट वन ज़ीरो इसको कॉपी कर लेते हैं एंड पोजीशन बुक में इस वक्त का जो प्रॉफिट चल रहा है सिक्स थाउजेंड का प्रॉफिट है, कम हुआ है प्रॉफिट। यहाँ पर आते हैं एंड हायर टाइम फ्रेम की रेंज है, इसको कंट्रोल वी सोलह सौ तिरसठ पॉइंट वन ज़ीरो, ये स्टॉप लॉस ऑर्डर है मेरा, ये मेरा एंट्री का पॉइंट है। ओके एंड टारगेट्स देखते हैं क्या टारगेट हमको मिलते हैं। फिलहाल 1629 के नीचे प्राइस <laughs> अगर चला गया तो मूवमेंट बड़े आएंगे इसके अंदर। देखते हैं आज के मार्केट में अपने लिए क्या रखा हुआ है, कोई बड़ा मूव होता है तो इन्फॉर्म करते हैं आपको। <laughs> आज की मार्केट ये अपना स्टॉप लॉस लेके मानेगी। एक हज़ार छः सौ तिरसठ रुपये दस पैसे पर हमने अपना स्टॉप लॉस लगाया है और ये जितना भी मेरा चार्ट है उसको हमने अपने TELEGRAM CHANNEL पर शेयर कर दिया है trade लेने के बाद में। सो, आप वहाँ से उसको TELEGRAM CHANNEL मेरा ज्वाइन कर सकते हो। जो भी stocks वगैरह कुछ होते हैं जो कि हाई प्रोबेबिलिटी के stocks होते हैं उनको हम मॉर्निंग में ही शेयर कर देते हैं। आज के दिन हमने कोई भी स्टॉक शेयर नहीं किया है बिकॉज बहुत ज़्यादा वोलेटाइल मार्केट है। देखिए मेरा भी आज के दिन हो सकता है कि स्टॉप लॉस चला जाए, नहीं जाता है तो वो मेरा लक है, बट मार्केट को देखते हुए अंदर से ऐसा लग रहा है कि नहीं अब चले ही जाना चाहिए स्टॉप लॉस को, बिकॉज डायरेक्शन देखिए 915 के नीचे प्राइस आया और यहाँ से ये ऊपर चला गया। और ये वाली जो कैंडल थी हमारी यहाँ पर, वो हायर टाइम फ्रेम पर हम लोग देख रहे थे ना ट्वेंटीन्थ की कैंडल, उसके हाई से प्राइस मेरा ऊपर की तरफ पलटा है। तो अगर इसको ऊपर जाना है तो बहुत सही जगह है जहाँ से ऊपर पलट जाएगा, और अगर गया तो मेरा स्टॉप लॉस भी गया।
तो इस वक्त हम लोग काफ़ी ज़्यादा माइनस में हैं, जबकि दस हज़ार रुपये, दस ग्यारह हज़ार रुपये लगभग प्रॉफिट में चल रहे थे। सो दो हज़ार रुपये प्रॉफिट में हम लोग इस वक्त चल रहे हैं, लेकिन पहले नहीं निकलेंगे, या तो स्टॉप लॉस जाएगा या फिर हमको हमारा टारगेट मिलेगा, उसके बीच का कोई रास्ता नहीं है निकलने का। जाएगा स्टॉप लॉस दे देंगे स्टॉप लॉस। तो देखते हैं स्टॉप लॉस जाएगा तो स्टॉप लॉस देंगे, अदरवाइज अगर प्राइस यहाँ से नीचे की तरफ गिरता है तो मूव हमें मिल जाएगा। बट अच्छे की उम्मीद करनी चाहिए और बुरे से बुरे के लिए तैयार रहना चाहिए। तो बुरे से बुरा इन द सेंस क्या हो सकता है कि मेरा यहाँ पर लॉस ही हो सकता है, तो हम उसके लिए तैयार हैं, यानी बुरी कंडीशन के लिए हम तैयार हैं। मेरा स्टॉप लॉस लगा हुआ है सोलह सौ तिरसठ रुपये दस पैसे पर, जाएगा तो हम स्टॉप लॉस दे देंगे, या फिर जो अच्छी कंडीशन होगी हमारी, हमको हमारा टारगेट चाहिए होगा। Okay, so cost to cost पर है एंड देखते हैं क्या होता है। स्टॉप लॉस जाएगा तो स्टॉप लॉस देंगे। प्राइस मेरे एंट्री लेवल से काफ़ी ऊपर निकल चुका है और यहाँ पर देखिए सोलह सौ साठ रुपये तक प्राइस मेरा आ गया है। तो इस वक्त का जो अपना लॉस चल रहा है ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ के प्रॉफिट, <laughs> ट्वेल्व हंड्रेड का लॉस हमारा है। One six six three point one zero ये अपना स्टॉप लॉस का पॉइंट है। प्राइस जैसे ही वहाँ पर टच होगा हम यहाँ से बाहर निकल जाएंगे। चलिए उम्मीद तो यही करते हैं, क्योंकि जिस एक रेंज से हमने ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हायर टाइम फ्रेम पर भी एक रिजेक्शन का एरिया है, एक रेजिस्टेंस है। अगर गिरना है तो यहाँ से प्राइस मेरा नीचे गिर सकता है और अगर जाना है तो फिर स्टॉप लॉस भी चला जाएगा। अभी जो अपनी ब्लैक वाली कैंडल है बड़ी सी, इसकी भी ऊपर चला गया। वेरी गुड, रिजेक्शंस तो आ रहे हैं इसके अंदर। फोर्टीन हंड्रेड, टू थाउजेंड लीजिए, फिर fifteen hundred, two thousand, nineteen hundred, तीन रुपये का फ़र्क है, तीन रुपये और ये ऊपर गया तो stop loss hit. Stop loss भी हमें जो आइडेंटिफाई करना होगा उसको एक सही रेंज पर और सही लेवल पर जा कर के रखना होगा। अभी ये स्टॉप लॉस आइडेंटिफिकेशन का ही नतीजा है कि अभी तक भी हम स्टॉक के अंदर बने हुए हैं, अभी तक मेरा स्टॉप लॉस नहीं गया है, बिकॉज कहीं ना कहीं एक सेफ जोन पर हमने अपना स्टॉप लॉस रखा है। जाने को जा सकता है नो डाउट, बट ये आप देख पा रहे हैं कि प्रॉब्लम होती है मार्केट को उस रेंज तक पहुंचने में। One six six three point one zero ये दस पैसे का भी हमने जो बढ़ा करके रखा है, हमने वन सिक्स सिक्स थ्री क्यों नहीं रख दिया, दस पैसे भी और ऊपर रखा। इसके पीछे की अपनी अलग साइकोलॉजी है, लेकिन आज वो साइकोलॉजी काम नहीं कर रही। प्राइस पंप ले रहा है अपसाइड की तरफ, इलेवन हंड्रेड, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। तीन हज़ार रुपये का लॉस हमने यहाँ पर बुक किया है अपना, थ्री थाउजेंड का। प्राइस ऊपर देखिए निकल गया। सो Traders, स्टॉप लॉस अपना हिट हो चुका है and one six six three point one zero पर अपना स्टॉप लॉस था एंड टोटल यहाँ पर जो आज का लॉस है हमारा three thousand one hundred, three thousand ten rupees का हमारा लॉस है। एंड ऑर्डर बुक एक बार देख लेते हैं, वन सिक्स सिक्स थ्री पॉइंट, ये देखिए सोलह सौ चौंसठ पर स्टॉप लॉस गया है मेरा, जबकि सोलह सौ तिरसठ रुपये दस पैसे पर स्टॉप लॉस लगाया था। ये स्लीपेज होती है, देखिए यहाँ पर लगभग अस्सी पैसे की स्लीपेज यहाँ पर हमको मिली है। सोलह सौ तिरसठ रुपये दस पैसे पर स्टॉप लॉस था एंड सोलह सौ चौंसठ रुपये सात पैसे ही तो बचे थे, सोलह सौ चौंसठ पर हमारा स्टॉप लॉस क्या है। कोई बात नहीं, <laughs> 440 क्वांटिटीज़ के लिए हमने यहाँ पर इसको पेज को एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। टोटल यहाँ पर देख लेते हैं सोलह सौ सोलह सौ तिरसठ रुपये तिरानवे पैसे पर स्टॉप लॉस एंड आज का जो अपना प्रॉफिट है सॉरी लॉस है थ्री थाउजेंड रुपीज़ का लॉस है, कोई बात नहीं। जो चीज़ हमने बोली थी कि हायर टाइम फ्रेम पर एक कैंडल है जहाँ से प्राइस मेरा उठ करके ऊपर की दिशा में गया है और जिसने गैप डाउन किया था, और वो थी अपनी ट्वेंटीन्थ ऑफ दिसंबर की कैंडल, यहाँ से प्राइस मेरा ऊपर चला गया। देखिए स्टॉप लॉस भी पॉजिटिव वे में आपके लिए काम करेगा, स्टॉप लॉस भी आपके लिए अच्छा होगा जबकि आप स्टॉप लॉस का एक सही तरह से इस्तेमाल करेंगे, आप जब स्टॉप लॉस का सही तरह से यूज़ करोगे। निडर होकर के फियरलेस पोजीशन में आकर के trade कीजिए। अगर हम गलत होंगे तो बड़े लॉस से हमको बचा लेगा मेरा स्टॉप लॉस। सो आज के trade में पर ख़त्म करते हैं। So thank you, good bye and we will meet.